भोपाल से पुने के लिए एर इंडिया फ्लाइट अक्टूबर में संचालित की जाएगे दर असल कम्पनी ने फ्लाइट का शेडियूल 30 सितंबर से आगे बढ़ा दिया है इसके बाद यात्रियों ने अक्टूबर के लिए पुने फ्लाइट की बुकिंग करना शुरू कर द भोपाल और भोपाल से दिली के लिए चुलाई जा रही है इंटर ये रविवार को आपको बता दे हर रविवार को सपोर्ट भोपाल फॉर इंडिया कनेक्टिविटी ग्रूप की ओर से सुबर दस से बारा बज़े तक ट्वीटर पर अभियान चुलाया जा रहा है जिसमें इस रविवार को दो घंटे में तीन हजार ट्वीट किये गए भोपाल से पुने के लिए एर इंडिया फ्लाइट अक्टूबर में संचालित की जाएगे दर असल कंपनी ने फ्लाइट का शेडिूल 30 सितंबर से आगे बढ़ा दिया है इसके बाद यात्रियों ने अक्टू कांपनी ने तीसरी बार शेडिूल आगे बढ़ाया है यह फ्लाइट दिली से भोपाल और भोपाल से पुने और वापसी में यही उडान पूरें से भोपाल और भोपाल से दिली के लिए चुलाई जा रही है डर यह रविवार को आपको बता दे हर रविवार को सपोर्ट फॉर इंडिया कनेक्टिविटी ग्रूप की ओर से सुबर दस से बारा बज़े तक ट्वीटर पर अभियान चुलाया जा रहा है जिसमें इस रविवार को दो घंटे में तीन हजार ट्वीट किये गए भोपाल से पुने के लिए एर इंडिया फ्लाइट अक्टूबर में संचालित की जाएगे दर असल कंपनी ने फ्लाइट का शेडियूल 30 सितंबर से आगे बढ़ा दिया है इसके बाद यात्रियों ने अक्टूबर के लिए पुने फ्लाइट की बुकिंग करना शुरू कर आपको बता दी केर इंडिया ने इस साल पाज जून को भोपाल पुने के लिए फ्लाइट शुरू की थी इस फ्लाइट की यात्रियों के लगातार मांग को देखते हुए कंपनी ने तीसरी बार शेडियूल आगे बढ़ाया है यह फ्लाइट दिली से भोपाल और भोपाल स दिली के लिए चुलाई जा रही है तर यह रविवार को आपको बता दे हर रविवार को सपोर्ट भोपाल फॉर इंडिया कनेक्टिविटी ग्रूप की ओर से सुबर दस से बारा बज़े तक ट्वीटर पर अभियान चुलाया जा रहा है जिसमें इस रविवार को दो घंट में 3000 ट्वीट किये गए भोपाल से पुने के लिए एर इंडिया फ्लाइट अक्टूबर में संचालित की जाएगे दर असल कंपनी ने फ्लाइट का शेडियूल 30 सितमबर से आगे बढ़ा दिया है इसके बाद यात्रियों ने अक्टूबर के लिए पुने फ्लाइट की आगे बढ़ाया है ये फ्लाइट दिली से भोपाल और भोपाल से पुने और वापसी में यही उडान पूरें से भोपाल और भोपाल से दिली के लिए चुलाई जा रही है इस में इस रवीवार को दो घंटे में 3000 ट्वीट किये गए झाल झाल